हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम एक चैप्टर पढ़ेंगे financial management one shot revision में। ये चैप्टर जो है सेवन टू एट मार्क्स का वेटेज है, क्योंकि ये चैप्टर और फाइनेंशियल मार्केट चैप्टर दोनों मिला के पंद्रह नंबर तक का आता है, तो ये चैप्टर सात से आठ नंबर कवरेज है। आज मैं एक क्लास के अंदर ए टू जेड सब कुछ इस चैप्टर का डिस्कस करूंगा। इसमें थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल है, हम उसकी भी बात करेंगे और कंप्लीट चैप्टर आपके क्लास दिमाग में फिट हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, कुछ भी स्किप मत करना। आज वन शॉट के अंदर ये क्लास थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, बट मैं कोशिश करूंगा क्लास के आराम से विद इन वन आवर आपको सारा कुछ अच्छे से करा दूं। ओके, चलो, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मतलब क्या है? Management regarding to the finance. कितना पैसा मार्केट से लेना है, हम ज़्यादा पैसा भी नहीं ले सकते, कम भी नहीं ले सकते। ऊपर से हमें बिजनेस को चलाने के लिए, डे टू डे एक्सपेंस करने के लिए कितने पैसों की जरूरत होगी। उसके बाद हमें यह भी देखना है कि कितना पैसा पब्लिक को एज अ डिविडेंड हम एज डिविडेंड हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ये सारी, कितना ब्याज हम भर सकते हैं, ये सारी चीज़ों का डिसीजन लेना, that is called financial management. आपके घर में भी आपके पापा डिसीजन लेते होंगे कि मेरी सैलरी इतनी है, उसमें से मुझे ये खर्चे करने हैं, बच्चों के स्कूल की फीस, ट्यूशन की fees, day to day expenses, ration पानी, घर का किराया, ईएमआई, हर चीज़ को मैनेज करना उनका काम है। हर चीज़ को प्लान करते हैं, हर चीज़ को मैनेज करते हैं। अगर वो ऐसा ना करें तो होगा क्या, कभी ऐसा हो सकता है कि क्लास आपका पैसा खर्च हो गया और आपका घर का किराया नहीं गया, स्कूल की फीस नहीं गई, ऐसी सिचुएशन आ सकती है। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट जरूरी है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? एफिशिएंट एक्विजिशन ऑफ फाइनेंस, यानी कितने पैसों की आपको जरूरत है। Efficient utilization of finance, waste मत करो पैसा, जितना कम से कम आप यूटिलाइज कर सकते हो, मतलब बेमतलब का खर्चा ना करो। उसके बाद है क्लास एफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन, आप पब्लिक को डिविडेंड जितना बांट रहे हो वो देखो। डिस्पोजल ऑफ सरप्लस, सरप्लस को हम इस तरीके से खर्च करें ताकि हमारा स्मूथ वर्किंग हो सके ऑर्गेनाइजेशन में, कंपनी में कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए, सबकी सैलरीज टाइम पे जानी चाहिए, सबको एक्सपेंस जो है वो टाइम पे होने चाहिए, ताकि कंपनी में क्लास कहीं कोई रुकावट ना आ जाए, कहीं कोई प्रॉब्लम ना आ जाए, स्मूथली वर्क जो स्मूथ वर्किंग होना चाहिए कंपनी के अंदर। मेन ऑब्जेक्टिव इनका यही है, इक्विटी शेयर होल्डर के वेल्थ को इंक्रीज करना। ये एक लोगों का फायदा करना चाहते हैं, वो है क्लास इक्विटी शेयर होल्डर यानी कि ओनर। और अगर तुम इक्विटी शेयर होल्डर का फायदा करने का तुम्हारा मेन मोटो है, जाहिर सी बात है तुम्हारा भी कहीं ना कहीं फायदा ही होगा। जैसे एक स्कूल अगर अपने बच्चों को अच्छे नंबर दिलाने में, उनके टैलेंट को, उनके स्किल्स को इंक्रीज करना, यही स्कूल का अगर मेन मोटिव होगा तो स्कूल पैसा भी आराम से कमा लेगी। कहने का मतलब क्या है कि सबसे पहले पेमेंट जो जाती है वो आउटसाइडर को जाती है, क्रेडिटर्स को, क्लास बैंक लोन की पेमेंट, इंटरेस्ट की, डिबेंचर की, इनको पहले पैसा दिया जाता है। फिर दिया जाता है प्रॉफिट का एक हिस्सा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, और उसके बाद लास्ट में जो सारी की सारी पेमेंट बचती है वो दिया जाता है इक्विटी शेयर होल्डर को। तो अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर का भला कर रहे हो, जिनको सबसे आखिरी में पेमेंट दी जा रही है, तो जाहिर सी बात है क्लास बाकी सबका भला अपने आप हो जाएगा। अगर आप इक्विटी शेयर होल्डर के बेनिफिट के बारे में सोचते हो तो अपने आप ही आप ये चार ऑब्जेक्टिव भी पूरा कर लोगे, जिसके अंदर सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, यानी कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट का जो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है वो है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, यानी कि प्रॉफिट्स को बढ़ाना। इनका मेन काम है कि हमें हद से हद प्रॉफिट हो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। सीधी सी बात है, profit is necessary for running the business. बिना प्रॉफिट किया तो आप बिजनेस रन ही नहीं कर सकते, तो प्रॉफिट्स होना बहुत जरूरी है। दूसरा है मेंटेनेंस ऑफ, सेकंड है मेंटेनेंस ऑफ लिक्विडिटी। आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आपका बिजनेस जो है वो कहीं कैश क्रंच ना हो जाए। Cash crunch in the sense कि उनके पास पैसों की दिक्कत ना हो जाए। कंपनी 200 करोड़ की है लेकिन कंपनी के पास 1 लाख रुपए की पेमेंट करने के लिए पैसा नहीं है, कंपनी वर्कर की पेमेंट नहीं कर पा रही, इंटरेस्ट की पेमेंट नहीं कर पा रही, ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। कैश कंपनी के पास सफिशिएंट होना चाहिए। अगला है meeting the financial commitment with creditors. Creditors के साथ फाइनेंशियल कमिटमेंट होना चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि अगर आपने किसी से उधार लिया है और आपने प्रॉमिस किया है कि आप 3 महीने में लौटा दोगे, तो विद इन 3 मंथ्स आप पैसा लौटा भी दो, यानी कि फाइनेंशियल कमिटमेंट जितने भी है वो आप पूरे करो। और लास्ट है class proper utilization of funds. Funds का सही तरीके से यूटिलाइजेशन करो, प्रॉपर तरीके से फंड्स का यूटिलाइजेशन करो, पैसा वेस्ट नहीं होना चाहिए। ज़्यादा ज़्यादा पैसा भी मार्केट से रेज मत करो कि आप बेमतलब का ब्याज भर रहे हो और वो पैसा किसी काम का नहीं है। तो अगर आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करो, efficient acquisition, efficient utilization, efficient distribution of funds for the smooth flow of organization, और उसका मेन ऑब्जेक्टिव है इक्विटी शेयर होल्डर के वेल्थ को इंक्रीज करना। अगर उस आप इंक्रीज करोगे तो अपने आप ही आपकी ये 4 पॉइंट यानी कि profit maximization, maintenance of liquidity, meeting financial commitment with creditor, समय समय पे आप उनका पैसा लौटा दोगे और फंड्स का प्रॉपर तरीके से यूटिलाइजेशन कर पाओगे। अगर आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट करते हो तो ये सारे ऑब्जेक्टिव को आप अचीव कर पाओगे। ओके, नेक्स्ट है फाइनेंशियल प्लानिंग। आपने पढ़ा होगा इलेवंथ सॉरी ट्वेल्थ क्लास में ही पढ़ा होगा चैप्टर एक टर्म 1 के अंदर क्लास प्लानिंग। तो प्लानिंग का मतलब क्या होता है? डिसाइडिंग इन एडवांस। आप प्लानिंग में क्या करते हो क्लास, एडवांस में डिसाइड करते हो हाउ मच टू स्पेंड, कितना खर्च करना है, ऑन what to spend, किस पे खर्च करना है, according to the fund at your disposal. यानी कि आपके पास जितना पैसा है उसमें से किस पे कितना खर्च करना है। इवन क्लास आप ये भी डिसाइड करते हो कि कहाँ कहाँ से फंड को हम रेज करेंगे अपने सारे के सारे ऑपरेशन को सही से चलाने के लिए। सोर्सेज ऑफ फंड, हम बोरोड फंड लेंगे या ओनर फंड लेंगे, एंड इट्स प्रॉपर यूटिलाइजेशन। कुल मिला के पैसों के बारे में सब कुछ सोच लेना, कहाँ से कितना रेज करेंगे, कितना खर्च करेंगे, एडवांस में हमें कल को कितने पैसों की जरूरत होगी, कल को हम ब्याज भर पाएंगे कि नहीं भर पाएंगे, सारी चीजें एडवांस में प्लान कर लेना ही कहलाता है फाइनेंशियल प्लानिंग। तो फाइनेंशियल प्लानिंग का मतलब क्या है कि सोर्सेस क्या है फंड के, हम ओनर फंड लेंगे या बोरोड फंड। आपको पता होना चाहिए कि आ, हमें पैसों की जरूरत है, या तो हम अपनी कंपनी के शेयर्स आपको दे दें, मालिकाना हक, हक आपको दे दें और आपसे पैसे ले लें, that is called owner fund, या तो हम आपसे सीधे उधार ले लेंगे, this is called borrowed fund. और यही दो मेन सोर्स होते हैं। इसके अलावा आप लोन लिख सकते हो, रिजर्व लिख सकते हो। बाकी फंड्स का किस तरीके से आप यूटिलाइजेशन करोगे, तो कहाँ से कितना पैसा लोगे और उसका इस्तेमाल किस तरीके से करोगे, इन दोनों को मिला दोगे तो क्या आ जाता है क्लास, फाइनेंशियल प्लानिंग यानी कि एफपी। ओके, अच्छा नेक्स्ट है importance of financial planning. Importance का मतलब क्या होता है क्लास, बेनिफिट्स। फाइनेंशियल प्लानिंग के बेनिफिट्स क्या क्या है, यानी कि इंपॉर्टेंस यानी कि बेनिफिट्स। भाई देखो, अगर आप फाइनेंशियल प्लानिंग करोगे, अगर आपने एडवांस में सोच लिया है आपको कितने पैसों की जरूरत है, कहां कहां से आप पैसा रेज कर सकते हो, कितना ब्याज भर सकते हो, आपके डे टू डे खर्चे कितने हैं, इतना पैसा अगर तुम्हारे पास महीने भर के लिए है तो तुम्हारा महीना अच्छे से चल सकता है। जब आप ये सारी चीजें एडवांस में डिसाइड कर लोगे तो आपको इवन आप ये भी देख लोगे कि आपको फ्यूचर में कितने पैसों की जरूरत पड़ेगी, ताकि आपको फ्यूचर में कोई झटका, कोई शॉक, सरप्राइज ना लगे, राइट। तो फाइनेंशियल प्लानिंग क्या है, it facilitates collection of optimum fund. Facilitates मतलब हेल्प, तो ये हमारी मदद करता है ताकि हमें ऑप्टिमम फंड्स कलेक्ट कर सकें, यानी कि लो कॉस्ट में, ऑप्टिमम फंड का मतलब लो कॉस्ट में, और जितना पैसा चाहिए उतना ही पैसा मार्केट से कलेक्ट कर सके, ना कम ना ज्यादा। अगर आपको 10 लाख की जरूरत है आप 10 लाख ही रेस करो, 5 लाख रेस करोगे काम नहीं कर पाओगे, 15 लाख रेस करोगे बिना मतलब का एक्स्ट्रा ब्याज जाएगा, वो भी आपका बर्डन होगा, फिर आपको उसके रिटर्न भी करना है। ओके, दूसरी बात, it helps in fixing the most appropriate capital structure. बेटा कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब अभी अच्छे से समझ लो, ध्यान रखना, आप कुछ पैसा डेट से रेस करते हो जिसको बोलते हैं बोरोड फंड, और कुछ पैसा आप इक्विटी से रेस करते हो जिसको बोलते हैं ओनर फंड। तो भैया कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि आपके बिजनेस में जो कैपिटल लगी है, जो पूंजी लगी है, उसमें डेट कितना है, उसमें इक्विटी कितना है। आपने कभी ना कभी पढ़ रखा होगा capital employed is equal to share holder fund plus long term debt. Share holder fund यानी कि इक्विटी, लॉन्ग टर्म डेट यानी डेट, और कैपिटल स्ट्रक्चर कहता है कि आपकी कैपिटल का ढांचा क्या है, कितना डेट है और कितना इक्विटी है। तो हम एक मोस्ट अप्रोप्रिएट कैपिटल स्ट्रक्चर को फिक्स करेंगे। अब बच्चे बोलते हैं सर मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या होता है, आइडियली तो टू रेशियो वन होता है डेट इक्विटी रेशियो, बट हम ये नहीं कह सकते कि ये इसके दुगना ही हो, उससे कम भी हो सकता है, उससे ज्यादा भी। हर बिजनेस का अपना अपना डिपेंड करता है, हर बिजनेस पे डिपेंड करता है कि उसका मोस्ट अप्रोप्रिएट कैपिटल स्ट्रक्चर क्या है। ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है जो हम आगे जाके पढ़ेंगे। It helps in investing the finance in right project. अगर आप फाइनेंशियल प्लानिंग करोगे तो आप अपने पैसे को सही प्रोजेक्ट में लगाओगे जहां आपको रिटर्न मिलेगा सबसे ज्यादा और रिस्क होगा सबसे कम। It helps in proper utilization of finance. अगर आप प्लानिंग सही से करते हो, अगर आपने प्लानिंग, फाइनेंशियल प्लानिंग सही से की है तो फंड्स का प्रॉपर तरीके से यूटिलाइजेशन कर सकते हो, और फ्यूचर में आने वाले कोई भी शॉक्स और सरप्राइज है, कोई झटका, अगर आप पहले से प्लान करके चलोगे तो नियर फ्यूचर कोई शॉक सरप्राइज आ गया, कोई इमीडिएट एक्शन हो गया, तो भैया आप रेडी रहोगे, आपको झटका लगेगा नहीं, बिकॉज आपने उसके बारे में पहले से सोच रखा है। लाइक एमसीक्यू का पेपर आने वाला है, मान लो बच्चे पहले से एमसीक्यू कर रहे हैं तो, या फिर अभी सीबीएसई ने अचानक से अनाउंस कर दिया कि भाई एमसीक्यू का पेपर आएगा, बच्चे जो बच्चे पहले से पढ़ रहे हैं उन्हें उतना झटका नहीं लगेगा, लेकिन जो अभी तैयारी करेंगे उनको एक शॉक लगेगा। तो अगर आप फ्यूचर के बारे में पहले सोच लेते हो तो शॉक सरप्राइज से बच जाते हो। और ये लिंक करता है present requirement of finance with future, कि आज तो मुझे 50 लाख रुपए की जरूरत है, लेकिन क्या आज से 50 साल बाद या 20 साल बाद भी मुझे इतने पैसों से मेरा काम हो जाएगा?
या नहीं हो जाएगा। इन्फ्लेशन के हिसाब से, डिमांड सप्लाई के हिसाब से आप प्रेजेंट को फ्यूचर से लिंक करते हो। पेपर में इन तीन डिसीजन के फैक्टर अफेक्टिंग में से एक जरूर पूछा जाएगा, वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन हो सकता है, वो फाइनेंस में फाइनेंसिंग डिसीजन हो सकता है, या वो डिविडेंड डिसीजन भी हो सकता है। देखो जो भी डिसीजन है, इन्वेस्टमेंट डिसीजन को कैपिटल बस्टिंग डिसीजन भी बोलते हैं। ये तीन डिसीजन, कितना पैसा कहां पे इन्वेस्ट करें, फाइनेंसिंग डिसीजन कितना ओनर फंड से लें, कितना बोरोड फंड से लें, कितना डेट हो कैपिटल स्ट्रक्चर में, कितना इक्विटी हो, डिविडेंड डिसीजन में मतलब कितना पैसा पब्लिक को एज अ डिविडेंड हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, या फिर कितना पैसा हम एज अ डिविडेंड पब्लिक को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, और कितना पैसा हम अपने पास रिटेन करके रखेंगे फ्यूचर ग्रोथ के लिए, मतलब कितना बांटेंगे और कितना बचाएंगे। ये सारे के सारे डिसीजंस हमारे लिए कहलाते हैं क्लास फाइनेंसिंग डिसीजन। तो एक एक करके सारे डिसीजन समझते हैं। सबसे पहला है इन्वेस्टमेंट डिसीजन। कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो डिसाइड करेंगे कि हम कहां पे कितना पैसा इन्वेस्ट करें। एग्जाम्पल देता हूं, रिलायंस ने जियो पे इन्वेस्ट किया था एक टाइम पे कि हम भैया जियो में हम लोग 1 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे या 10,000 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेंगे, मान लेते हैं सबको फ्री में सिम देंगे। तो ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, इस पे इन्वेस्ट करें या ना करें, कौन-कौन से फैक्टर्स जो डिसाइड करेंगे कि हम इस प्रोजेक्ट में खर्चा करेंगे या नहीं करेंगे। सबसे पहला cash flow of the project. आप कोई भी प्रोजेक्ट अगर आप ले रहे हो, कहीं पे भी, किसी मशीन में, किसी प्लांट में, किसी प्रोजेक्ट में अगर आप इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में आना चाहिए कि हम जिस भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उस प्रोजेक्ट में भी डे टू डे बेसिस पे कुछ खर्चे होंगे, कुछ ना कुछ पैसा चाहिए ना। गाड़ी ले लिया, घर ले लिया आपने, कोई बिल्डिंग ले लिया, या फिर कोई पर्टिकुलर आपने हाथी पाल लिया, तो हाथी को चारा देने के लिए भी आपके पास पैसा है। आप इन्वेस्टमेंट तो कर रहे हो कि बड़े प्रोजेक्ट को हमने खरीद लिया 200 करोड़ में, लेकिन उसमें हर साल जो 3 करोड़ 5 करोड़ रुपए खर्च होगा, क्या वो पैसा है आपके पास? तो अगर आपके पास वो पैसा है, उस प्रोजेक्ट में जो कैश का आउटफ्लो होगा, if you have sufficient cash to finance this project, तो आप उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करो, अदरवाइज मत करो। ओके, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हर जगह बहुत कॉमन चीज है, रिटर्न ज्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट ज्यादा, रिटर्न कम होगा तो इन्वेस्टमेंट कम। अगला है रिस्क। उस इन्वेस्टमेंट में आप देखो, अब रिस्क क्या है, हर इंसान की कैपेसिटी होती है रिस्क को बियर करने के लिए। आप रास्ते में चलते हो, एक छोटा सा गड्ढा आ जाता है तो आप कूद जाते हो, लेकिन बहुत बड़ा गड्ढा आता है कई बार तो आप सोचते हो नहीं यार यहाँ कूदना ठीक नहीं है, रिस्क है, अगर मैं चला गया अंदर तो क्या होगा। छोटा सा गड्ढा है, भले वो कितना गहरा, आप सोचते नहीं हो, आप ऐसे जंप कर जाते हो। दैट इज, कोई बुढ़ा आदमी आ रहा होगा, वो देखेगा यार छोटा सा गड्ढा है फिर भी नहीं कूदूंगा, क्या पता गिर जाऊँ मैं, मेरी एज ज़्यादा हो गई है। तो कहने का मतलब क्या है, हर कंपनी का हर रिस्क एनालिसिस करने का अपना अपना तरीका है। तो अगर आपको जहां लगता है रिस्क कम है आप वहां पे इन्वेस्ट करो, या फिर आपकी कंपनी लगती है कि हम रिस्क झेल सकते हैं, हमारे पास सफिशिएंट बैकअप है, तो भैया वहां पे इन्वेस्ट करो। जैसे बिटकॉइन, लोगों को पता है बिटकॉइन में रिस्क बहुत ज्यादा है, लेकिन उन्हें पता है यार उस रिस्क को हम झेल लेंगे, गेन भी तो बहुत ज्यादा है, तो वो वहां इन्वेस्ट कर देते हैं। लेकिन हर कोई ऐसा नहीं होता, तो आपको देखना है कि जहां मिनिमम रिस्क होगा वहां पे आप इन्वेस्ट करोगे। इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया यानी कि एक तरीके से इन्वेस्टमेंट डिसीजन एक ऐसा डिसीजन है जो इरिवर्सिबल है।
आपने एक बार डिसीजन ले लिया तो उसे वापस लेना बड़ा ही मुश्किल काम होता है। पैसा जा चुका है, एडवांस जा चुका है, वापस आप उसको नहीं ले सकते। तो इसीलिए आपने देखना है कि यार जो भी इन्वेस्टमेंट मैंने किया है उसका क्राइटेरिया क्या है, उसका रॉ मटेरियल मार्केट में अवेलेबल है कि नहीं, उस इन, उस पर्टिकुलर मशीन की लेबर अवेलेबल है कि नहीं, उस पर्टिकुलर मशीन में कोई खराबी आ गई तो उसके इंजीनियर अवेलेबल है कि नहीं, ये सारी चीजें क्लास इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया के अंदर आता है। सेकंड इज फाइनेंसिंग डिसीजन कि भैया देखो आपको डेट की तरफ जाना है या इक्विटी की, और मिक्स करना है तो कितना डेट का प्रोपोर्शन होगा और कितना इक्विटी। तो सबसे पहला कॉस्ट, भैया हर चीज की एक कॉस्ट होती है। अगर आप शेयर इशू करते हो तो भी आपका खर्चा आता है, डिबेंचर इशू करते हो तो भी आपको ब्याज देना है, वो भी आपका खर्चा आता है। इवन जो पेपर वर्क होता है, फॉर्मेलिटी होती है लीगल, वो भी। तो आपने देखना है कि डेट और इक्विटी में से जिसमें खर्चा सबसे कम हो उस सोर्स से फाइनेंस को आप रेज करो। दूसरा है कैश फ्लो पोजीशन। अगर तुम्हारे पास सफिशिएंट कैश है और तुम डिबेंचर होल्डर को ब्याज दे सकते हो तो तुम डेट इशू करो, अदरवाइज तुम इक्विटी इशू करो। कहने का मतलब क्या है कि अगर तुम ब्याज भर सकते हो तो तुम डिबेंचर इशू करो, और तुम अगर ब्याज नहीं भर सकते तो तुम भैया इक्विटी इशू करो। फ्लोटेशन कॉस्ट को बोलते हैं शेयर इशू एक्सपेंस। अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हारा शेयर को इशू करने का खर्चा बहुत ज़्यादा है, प्रोस्पेक्टस की छपाई करनी पड़ेगी, ब्रोकर को, अंडरराइटर को, कंपनीज एक्ट में भी कुछ खर्चा हो सकता है, रजिस्ट्रेशन वगैरह लेने में, फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करने में, सेबी को फाइल करने में, अगर तुम्हें लग रहा है कि शेयर इशू के खर्चे बहुत हैं यार, तो भैया आप डेट इशू करो, अदरवाइज आप शेयर इशू करो। स्टेट ऑफ कैपिटल मार्केट, अगर कंट्री में इन्फ्लेशन चल रहा है, इन्फ्लेशन समझते हो ना, लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, मतलब लोगों के पास पैसा ज़्यादा है तभी वो ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, लोग रिस्क ले सकते हैं, तो आप शेयर इशू करो। मैं बता दूं क्लास, कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो शेयर को सेफ माना जाता है, डिबेंचर इज मोर रिस्की, क्योंकि डिबेंचर्स पे कंपनी को फिक्स अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट देना ही देना है, चाहे कंपनी कमाए चाहे ना कमाए। शेयर्स के क्या है, प्रॉफिट होगा तो भाई तुमको मिलेगा, तुम तो मालिक हो, प्रॉफिट नहीं होगा तो नहीं मिलेगा। डिबेंचर में ऐसा नहीं है भैया, तुम फोन करोगे भाई ब्याज क्यों नहीं आया, हम आपकी कंपनी को बंद करा देंगे, मुकदमा डाल, मुकदमा करेंगे आपके ऊपर, केस करेंगे आपको, सू करेंगे आपको। कंपनी को ब्याज देना ही पड़ेगा, लेकिन शेयर्स में ऐसा नहीं है, कमाएंगे तो देंगे, नहीं कमाएंगे तो नहीं देंगे। तो स्टेट ऑफ कैपिटल मार्केट, अगर कंट्री में इन्फ्लेशन चल रहा है तो शेयर इशू करो, और कंट्री में मंदी चल रहा है, डिफ्लेशन चल रहा है, तो लोग शेयर नहीं खरीदेंगे, लोग सेफ रहने के लिए डेट खरीदेंगे, यानी कि डिबेंचर। जैसे पता ना शेयर का प्राइस कंटिन्यू बढ़ता है घटता है, कभी बहुत ऊपर चला गया, बहुत अभी, अभी देखो स्टॉक मार्केट बिल्कुल कुछ टाइम पहले बिल्कुल क्रैश कर गया था, करोड़ों अरबों का नुकसान हुआ इन्वेस्टर्स को, उनका सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट सत्तर रुपये ही रह गया, इतना कम हुआ। लेकिन डेट वालों को फायदा हुआ उस टाइम पे। उस टाइम पे आप सोचते हो काश यार एफडी कराई होती, डेट कराई होती, तो एफडी डेट से कभी कम नहीं होता, बढ़ता है, थोड़ा थोड़ा बढ़ता है। शेयर में तेजी से ऊपर चला जाता है, बट तेजी से नीचे भी आता है। डेट में तेजी से तो ऊपर नहीं जाता, पर कछुए चाल से धीरे धीरे ऊपर जाता है। तो आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप शेयर खरीदो, और रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप डेट खरीदो। और अगर कंट्री में इन्फ्लेशन है, महंगाई है, लोग डिमांड ज्यादा कर रहे हैं, तो इसका मतलब पैसा ज्यादा है, तो शेयर इशू करो, अदरवाइज आप डिबेंचर इशू करो।
कंट्रोल कंसिडरेशन, आप चाहते हो कि भैया सारा का सारा कंट्रोल आपके पास रहे, हेडिंग को लिख देना, अंदर का बना बना के लिखना। अगर आप चाहते हो कि भैया आपके पास ही सारा कंट्रोल रहे, आप ही इकलौते मालिक रहो, तो भैया शेयर इशू क्लास मत करो, क्योंकि जैसे ही आप शेयर इशू करते हो तो अगला आदमी भी मालिक बन जाता है, ओनर बन जाता है उस परसेंटेज ऑफ शेयर्स का। आपने शार्क टैंक इंडिया सब बच्चे देखते हो क्लास, कई बच्चे दिन भर देखते हैं, तो उसमें आपने सुना भी होगा कि भैया हम इतना इक्विटी इतना डेट, 40% इक्विटी लेंगे और 1 करोड़ रुपए देंगे। तो कहने का मतलब क्या है कि आपको 1 करोड़ रुपए देंगे और आपके बिजनेस के 40% के मालिक हम बन जाएंगे। तो भैया कल को अगर तुम्हें अपनी मर्जी से कुछ डिसीजन लेना हो तुम नहीं ले सकते, बिकॉज मालिक हम भी हैं, हमसे भी आके पूछोगे। तो तुम चाहते हो कि कंट्रोल मेरे हाथ में रहे, कंट्रोल मेरे हाथ में, तो डेट इशू करो। आप चाहते हो कोई बात नहीं यार तुम भी मालिक बन जाओ तो इक्विटी इशू करो। तो वहां पे सोचते हैं यार अश्नीर गौरव, ग्रोवर साहब हैं और क्लास और भी अमन सर हैं और बहुत सारे बड़े-बड़े बिजनेसमैन हैं जिन्होंने क्लास मान लो पीयूष सर हैं, उन्होंने ऑलरेडी इतना अच्छा किया है करियर में अपने बिजनेस के अंदर, तो अगर वो हमारे पार्टनर बन जाएंगे तो वो हमें आइडिया देंगे, हमें एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, तो हमारा बिजनेस क्या पता हमें 60% ही मिल जाए, 40% वो रख लें, लेकिन वो हमें इतना ग्रोथ देंगे, इतना ग्रोथ देंगे कि हमारा 60% ही बहुत ही बड़ा अमाउंट हो जाएगा। ओके, अगला है फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट। अगर तुम्हारे ऑलरेडी बहुत सारे फिक्स्ड एक्सपेंस जा रहे हैं तो भैया उस सिचुएशन में तुम इक्विटी इशू करो, क्योंकि तुम्हारा ऑलरेडी इतने सारा ब्याज दे रहे हो, फिर तुम डिबेंचर इशू कर दोगे, फिर तुम्हें और ब्याज देना पड़ेगा, क्या फायदा, तो इक्विटी इशू करो। अगर तुम्हारा लो फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट है, तुम्हारा कोई फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट नहीं है, कोई फिक्स खर्चा तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा ब्याज वगैरह पहले से बहुत कम है, तो तुम अब डेट इशू कर सकते हो। अगला है रिस्क। भैया हर चीज के साथ रिस्क होता है, लेकिन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो डिबेंचर्स के साथ क्या है, डेट के साथ है मोर रिस्क। तो अगर आप चाहते हो रिस्क कम लेना तो भाई इक्विटी इशू करो, रिस्क ले सकते हो, ब्याज भर सकते हो तो डेट इशू करो। अब अगर ये कोई बच्चा पूछे कि सर कंपनी को डेट इशू करना चाहिए या इक्विटी इशू करना चाहिए, तो इसका कोई भी जवाब नहीं है। ये बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है जो हम अभी पढ़ेंगे अगले 5-10 मिनट के अंदर ही। लेकिन हाँ, ये बहुत सारे फैक्टर पर डिपेंड करता है। मान लो कि भी मैं ब्याज भर सकता हूं तो मैं डेट इशू करूंगा, ब्याज नहीं भर सकता तो मैं इक्विटी इशू करूंगा। मैं कंट्रोल भी रखना चाहता हूं आपके अपने हाथ में कि भाई मालिक मैं रहूं और कोई मुझे ना बोले और कोई जो है अड़ंगा ना डाले और कोई वोटिंग ना करे, तो भी एक डेट इशू करो, आप इक्विटी मत इशू करो। तो काफी सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है क्लास डिविडेंड डिसीजन। कितना पैसा पब्लिक को बांटेंगे एज अ डिविडेंड और कितना पैसा अपने पास बचा के रखेंगे। तो सीधी सी बात है कि हम जो भी प्रॉफिट कमाते हैं उसके तीन हिस्से होते हैं। इको में भी पढ़ा होगा आपने, undistributed profits, dividend and corporate tax. Undistributed profits का मतलब प्रॉफिट का वो हिस्सा जो हमने बचा लिया, उसी को कहते हैं रिटेन अर्निंग। जो पैसा पब्लिक को बांट देते हैं दैट इज कॉल्ड डिविडेंड, और जो पैसा क्लास हम लोग सरकार को देते हैं that is called corporate tax. तो सबसे पहला अर्निंग। तो अगर आपको लग रहा है कि आपकी अर्निंग अच्छी है तो आप जो है डिविडेंड क्या बांटोगे, ज्यादा बांटोगे। स्टेबिलिटी ऑफ अर्निंग, आप हर साल अच्छा कमाते हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपने इसी साल अच्छा कमा लिया, आपको लग रहा है कि आप हर साल अच्छा कमाते हो तो भैया डिविडेंड भी आप इस साल भी अच्छा दो तो डिविडेंड आप ज्यादा दोगे। कैश फ्लो पोजीशन, अगर तुम्हारे हाथ में पैसा अच्छा खासा है तो तुम डिविडेंड बांटोगे, अगर तुम्हारे हाथ में पैसा ही नहीं है तो डिविडेंड नहीं बांटोगे। कैश फ्लो जो है डिविडेंड पे करना is a outflow of cash. तो अगर आपके पास पैसा है पे करने के लिए तो आप डिविडेंड इशू करो, अदरवाइज आप इक्विटी इशू करोगे। अगला है growth opportunity. Growth opportunity in the sense, अगर आपको लग रहा है कि फ्यूचर में ग्रोथ हो सकता है, अगर आपको ऐसा लगता है <clears throat> कि फ्यूचर के अंदर ग्रोथ हो सकता है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, फ्यूचर में हमें कुछ तरक्की करना है, फ्यूचर में हमें बड़ी बिल्डिंग लेनी है, फ्यूचर में बड़ा प्लांट लगाना है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो भैया आप डिविडेंड जो है अभी कम बांटो और रिटेन ज्यादा करो। पैसा रिजर्व में, रिटेन अर्निंग मतलब रिजर्व बनाना, रिजर्व में ज्यादा पैसे इकट्ठा करो, बांटो कम। क्यों भैया? आपको लग रहा है ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, कल को मौका है, तो पैसा बांट के मत रखो, पैसा बचा के रखो ताकि आप बड़े जगह पे कल लगा सको। ओके, स्टेबिलिटी ऑफ डिविडेंड, कुछ कंपनी चाहती है कि हम पब्लिक को हर साल अच्छा पैसा बांटे, तो अगर आप चाहते हो कि हम हर साल डिविडेंड ज़्यादा बांटें तो आप कैसा भी कमा रहे हो उस पर डिपेंड नहीं है, आप डिविडेंड ज़्यादा बांटोगे। अगला है टैक्स पॉलिसी। आपको पता है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स सरकार लेती है, डिविडेंड को बांटने का टैक्स सरकार लेती है। तो अगर आप, क्योंकि डिविडेंड जो है पब्लिक के हैंड्स में एग्जाम्प्ट होता है, बट सरकार जो है टैक्स लेती है कंपनी से, तो अगर टैक्स रेट ज़्यादा है तो डिविडेंड कम बांटोगे, टैक्स रेट कम है तो डिविडेंड ज़्यादा बांटोगे। तो इन तीनों में से कोई भी एक आपको पूछ सकता है डिसीजन, उसके फैक्टर्स अफेक्टिंग, तो आपको उसके बारे में लिखना है पहले, फिर आप चार या पांच पॉइंट लिख सकते हो, मैक्स टू मैक्स पांच पॉइंट, क्योंकि पांच नंबर का ही क्वेश्चन आता है। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे न्यूमेरिकल भी पूछा जा सकता है, तो सीबीएसई के सैंपल पेपर का क्वेश्चन भी एक बार देख लेना, और मैं आपको गाइड कर रहा हूँ कैसे आपको करना है ये क्वेश्चन। ओके, फाइनेंशियल लीवरेज का मतलब क्या है? डेट अपॉन इक्विटी। आपके बिजनेस में डेट कितना है, इक्विटी कितना है, ratio of debt to equity. More debt, भाई सुनो सीधी सी बात है, आपको बिजनेस में और कैपिटल लगानी है, आपको बिजनेस में और पैसा लगाना है और पूंजी लगानी है, तो आप अगर डेट को बढ़ाओगे या इक्विटी को बढ़ाओगे, भैया मान लो मुझे बिजनेस में पचास लाख रुपए और लगाने हैं, तो मैं डेट से लगाऊं या इक्विटी से लगाऊं, ये सवाल मेरे मन में आता है। तो कहते हैं अगर तुम डेट को बढ़ा रहे हो और डेट को बढ़ने से, बढ़ाने से ईपीएस तुम्हारा बढ़ रहा है, इसका मतलब तुम डेट ही लगाओ, तुम जो है डेट लगाओ। और अगर तुम्हारा डेट के बढ़ने से ईपीएस घट रहा है तो इस सिचुएशन में तुम क्या इशू करोगे? इक्विटी। और डेट को डेट के बढ़ने से ईपीएस बढ़ेगा तो तुम क्या इशू करोगे? डेट इशू करोगे। ओके, मेरी बात समझना, मैं तुम्हें क्या कहना चाह रहा हूं अभी तुम समझे नहीं हो, ध्यान समझना कि अगर मैं तुम्हें सीधी सीधी बात बताऊं, टू द पॉइंट की बात बताऊंगा अब तुम्हें, ठीक है।
अगर तुम्हारा आरओआई ज्यादा है रेट ऑफ इंटरेस्ट से, सर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? जिस रेट पे तुम ब्याज भरोगे। अगर मैं डेट इशू कर रहा हूं, मैं लोन ले रहा हूं, मैं डिबेंचर इशू कर रहा हूं, तो मैं ब्याज भी तो भरूंगा ना, तो जो मैं ब्याज भरूंगा that is called rate of interest. और आरओआई का मतलब होता है return on investment, it is not rate of interest. ये इसका मतलब क्या होता है? रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, मतलब जहां भी मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं वहां से मुझे जो रिटर्न मिल रहा है that is called return on investment. Okay, तो अगर आरओआई ज्यादा है रेट ऑफ इंटरेस्ट से तो भैया आप डेट इशू करो, क्योंकि अगर आप डेट बढ़ाओगे तो डेट के बढ़ने से आपका जो अर्निंग पर शेयर है, हर शेयर ने कितने रुपए कमाया वो बढ़ेगा। मान लो मेरे पास 100 शेयर है और हर शेयर ने 5 रुपए कमाया, तो मेरे 100 शेयर ने 500 रुपए कमाया है, that is called earning per share. यानी हर शेयर की अर्निंग कितनी है, किसी के पास 100 शेयर है, किसी के पास 5 है, किसी के पास 1000 है, किसी के पास लाख है, और अर्निंग पर शेयर है 1 रुपए। तो हर शेयर ने 1 रुपए कमाया, तो जिसके पास 1 लाख शेयर है उसे 1 लाख रुपए मिलेंगे, मेरे पास 5 शेयर है मुझे 5 रुपए मिलेगा। ओके, तो अब तुम्हें क्या देखना है, तुम्हें आरओआई को देखना है और रेट ऑफ इंटरेस्ट। आरओआई का एक फॉर्मूला भी होता है, पता है ना क्लास क्या होता है? Profit before interest and tax upon capital employed into 100, याद है? Profit before interest and tax upon capital employed into 100। तो अगर तुम्हारा आरओआई ज्यादा है रेट ऑफ इंटरेस्ट से तो तुम डेट इश्यू करो, बिकॉज डेट के बढ़ने से तुम्हारा अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा। और अगर तुम्हारा आरओआई कम है, तुम्हारा जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वो कम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है, तो भैया तुम डेट मत इशू करो, तुम इक्विटी को इशू करो, क्योंकि उस, उस समय पे अगर तुम इक्विटी को बढ़ाओगे तो तुम्हारा अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा। यानी कि हमेशा डेट के बढ़ने से ईपीएस नहीं बढ़ता, डेट के बढ़ने से ईपीएस तभी बढ़ेगा जब आरओआई ज्यादा होगा। लेकिन अगर आरओआई कम है फिर तुम डेट अगर इशू करते हो तो तुम्हारा जो ईपीएस है वो बढ़ने की जगह क्या हो जाएगा, घट जाएगा। ओके, ये आपको क्लास बात ध्यान रखनी है अच्छे से। यही लिखा हुआ है, more debt will result increase in earning wealth of share holder. अगर तुम ज्यादा डेट इशू करोगे तो शेयर होल्डर की वेल्थ बढ़ेगी, बट ओनली तभी जब आरओआई मोर देन होगा rate of interest on debt. तो जब आरओआई ज्यादा होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट से तभी डेट को बढ़ाने से आपका अर्निंग पर शेयर बढ़ेगा। आगे क्या लिखा है, more equity will result increase in earning. आप ज्यादा इक्विटी इशू करोगे तो अर्निंग आपका बढ़ेगा, लेकिन ये तभी बढ़ेगा only only when ROI is less. तो अगर आरओआई कम है तो इक्विटी इशू करो, आरओआई ज्यादा है तो डेट इशू करो। फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के देखो, जिन्होंने पहले से मुझे पढ़ रखा है, पढ़ रखा है मेरे से, मैंने उनको पहले भी लिखवाया था कि अगर आरओआई ज्यादा है तो क्या इशू करना है, डेट, और आरओआई कम है तो क्या इशू करना है, इक्विटी इशू करना है। ओके, चलो डन, यहां तक समझ आ गया। तो जब भी कोई न्यूमेरिकल आएगा तो आप चेक कर लेना कि आरओआई कितना है और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, उसके बीच एक छोटा सा कंपैरिजन आपको करना पड़ेगा।
नेक्स्ट है फैक्टर्स डिटरमाइनिंग कैपिटल स्ट्रक्चर। अच्छा, कैपिटल स्ट्रक्चर का मतलब मैंने बताया कि डेट कितना है, इक्विटी कितना है, फाइनेंशियल लीवरेज। अब ये भी फैक्टर्स अफेक्टिंग है कि आपको भैया डेट कितना इशू करना है और इक्विटी कितना इशू करना है, बिल्कुल फाइनेंसिंग जैसा है। अगर तुम्हारे पास पैसा अच्छा खासा है तो तुम क्या इशू करोगे क्लास, तो तुम डेट इशू करोगे क्योंकि तुम ब्याज भर सकते हो, और तुम्हारे पास सफिशिएंट कैश नहीं है तो तुम इक्विटी इशू करोगे। अगला है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अगर तुम्हें, अगर तुम्हारा आरओआई ज्यादा है किससे, रेट ऑफ इंटरेस्ट से, तो भैया तुम डेट इशू करना, और अगर तुम्हारा आरओआई कम है रेट ऑफ इंटरेस्ट से तो तुम इक्विटी इशू करोगे। ओके, अगला है कॉस्ट ऑफ डेट। अगर तुम्हें लग रहा है कि भैया तुम्हारा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है तो तुम इक्विटी इशू करो। अगर तुम्हें लग रहा है कि डेट को इशू करने में खर्चा हमारा कम है तो भैया तुम डेट इशू करो। मतलब तुम कॉस्ट ऑफ डेट भी चेक करोगे कि भैया डेट का कॉस्ट कितना है, हर साल कितना बढ़ेगा इंटरेस्ट, वो सभी चीज़ चेक करनी है। अगला है टैक्स रेट। अगर तुम्हारा टैक्स रेट ज़्यादा है तो तुम डेट इशू करो। पता है क्यों भाई? सुनो, अगर तुम ज़्यादा डेट दोगे, अगर तुम्हारा डेट ज़्यादा तो इंटरेस्ट भी ज़्यादा, और अगर तुम्हारा इंटरेस्ट ज़्यादा तो प्रॉफिट कम, और प्रॉफिट कम तो टैक्स कम। तो उस सिचुएशन में तुम डेट इशू करो, बिकॉज डेट का जो इंटरेस्ट होता है उसका डिडक्शन मिल जाता है। डिडक्शन मतलब वो प्रॉफिट से कम कर, कर सकते हैं, कर लिया जाता है। प्रॉफिट कम हो गया तो रेट अगर ज़्यादा भी है, भाई 10 लाख का 40% कितना होगा, 10 लाख का 40% 4 लाख है। अगर हम प्रॉफिट ही 2 लाख दिखाएं तो 2 लाख का 40% कितना हो जाएगा, सिर्फ 80,000 रुपये। तो कहने का मतलब क्या है कि तुम अगर तुम्हारा टैक्स रेट ज़्यादा है तो डेट इशू करके तुम अल्टीमेटली अपना टैक्स जो है वो कम कर सकते हो, राइट। अगला कॉस्ट ऑफ इक्विटी। आपको ये भी चेक करना है कि इक्विटी की कॉस्ट कितनी है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ इक्विटी का मतलब क्या है, शेयर इशू एक्सपेंसेस, प्रोस्पेक्टस का खर्चा, कंपनी को रजिस्टर करने का खर्चा, ब्रोकरेज, अंडरराइटर, इनके खर्चे आपको देखने हैं। तो आपको लग रहा है अगर कॉस्ट ऑफ इक्विटी, आपको लग रहा है कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी ज़्यादा है तो डेट इशू करो, अदरवाइज इक्विटी। मतलब आपने कॉस्ट ऑफ डेट और कॉस्ट ऑफ इक्विटी को कंपेयर करना है। अब इस टॉपिक में बस दो ही, मतलब इस पूरे चैप्टर में दो ही चीजें हैं, फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल। सुनो मेरी बात, पहले मैं बताता हूँ फिक्स कैपिटल क्या है, फिर उसको फिक्स कैपिटल को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स, फिर बताऊंगा आपको वर्किंग कैपिटल और वर्किंग कैपिटल को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स। सुनना ध्यान से मेरी बात। फिक्स कैपिटल मतलब क्या है कि फिक्स असेट को खरीदने के लिए जो पैसा चाहिए उसको बोलते हैं fix capital. The fund और finance is required to buy fix asset is called fix capital.
Fund is required to buy fix asset is called fix capital. Fund is required to manage working capital और to buy current asset is called working capital. तो फिक्स कैपिटल क्या है, वर्किंग कैपिटल क्या है, आपको समझ आ गया। तो ये कहते हैं कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड करेगा कि तुम्हें कितना फिक्स कैपिटल चाहिए और कितना वर्किंग कैपिटल चाहिए। सबसे पहला नेचर ऑफ बिजनेस। अगर आप एक मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस करते हो, आप सामान बनाने का काम करते हो, आप प्रोडक्शन करते हो, तो उस सिचुएशन में तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी रेदर देन अगर आप रिटेलिंग का काम कर रहे हो तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी कम। बात समझ रहे हो ना? कहने का सेंस ये है कि अगर तुम एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा रहे हो तो बहुत सारी मशीनें चाहिए तुम्हें, तुम्हारी फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी। लेकिन तुम रिटेलर हो, रिटेलर क्या करता है, होलसेलर से माल लाता है, माल बेचता है, फिर माल लाता है, माल बेचता है, उसको कौन सा मशीन चाहिए, उसे कौन सा प्रोडक्शन करना है, तो उसकी फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम होगी। तो यानी कि तुम्हें फिक्स कैपिटल की कितनी रिक्वायरमेंट होगी ये डिपेंड करेगा तुम्हारे नेचर ऑफ बिजनेस पे। अगला स्केल ऑफ ऑपरेशन। छोटा स्केल है, छोटे स्तर पे बिजनेस कर रहे हो, सिर्फ एक ही दुकान है, गली मोहल्ले में बेच रहे हो, तो फिक्स कैपिटल कम चाहिए। बड़ा स्केल पे काम कर रहे हो, पूरे इंडिया में वर्ल्ड वाइड आप प्रोडक्ट को बेच रहे हो, तो अलग अलग जगह बिल्डिंग लेनी पड़ेगी, मशीन लगाना पड़ेगा अलग अलग जगह, तो वहां पे आपको फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट जो होगी वो ज्यादा होगी। टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन, अगर तुम कैपिटल इंटेंसिव यूज कर रहे हो, देखो दो तरह का टेक्निक होता है, labour intensive and capital intensive. अगर तुम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज कर रहे हो, तुम मशीनों से प्रोडक्शन कर रहे हो, तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट जो होगी वो ज़्यादा होगी। और अगर तुम लेबरों से प्रोडक्शन करते हो तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की जो रिक्वायरमेंट होगी, अगर आप लेबर इंटेंसिव यूज करते हो तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम होगी। और जो तुम कैपिटल इंटेंसिव की, अगर तुम कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज करते हो तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी। ओके, नेक्स्ट है टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन। देखो कुछ कंपनी ऐसी होती है जो एक एक समय के बाद टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करती है। अपग्रेड का मतलब क्या है, मान लो उनके यहाँ पे पुराने कंप्यूटर है तो सारे कंप्यूटर को हटा के नए नए कंप्यूटर लगाए जाते हैं ताकि वर्कर्स काम आसानी से कर सके, जल्दी से हमारा काम हो और हमारा जो ड्यूटी है, हमारी जो लाइबिलिटी है, डिलीवरी है, वो हम टाइम पे अपना काम पूरा करके दे सके। तो अगर आप टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करते हो, नई टेक्नोलॉजी लेके आते हो, तो आपको पैसा ज़्यादा चाहिए फिक्स कैपिटल के लिए, अपग्रेडेशन में पैसा लगता है, राइट। और अगर आप पुरानी टेक्नोलॉजी से खुश हो, चलो पुरानी टेक्नोलॉजी से काम चल रहा है, तो आपको फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम है। अगला है ग्रोथ प्रोस्पेक्टस। अगर आपको लग रहा है कि आप फ्यूचर में ग्रोथ कर सकते हो, अगर आपको लग रहा है कि फ्यूचर में यार ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, क्या है क्लास, अपॉर्चुनिटी है कि यार हम यहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि फ्यूचर में ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है तो तुम्हें फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट जो होगी ज़्यादा होगी। और तुम्हें लग रहा है कि यार अभी कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं, अभी कहीं कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते, बिजनेस को बढ़ा नहीं सकते, स्केल अपना ऐसे ही चलता रहेगा, तो फिक्स कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्या होगी, कम होगी। सिमिलरली वर्किंग कैपिटल फैक्टर्स, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो डिपेंड करते हैं कि आपको वर्किंग कैपिटल की जरूरत, वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कितनी होगी? तो सबसे पहला है length of operating cycle. Operating cycle कहते किसको हैं? जिस दिन आपने रॉ मटेरियल को खरीदा, उसको प्रोसेस किया, फिनिश गुड्स बनाया, स्टॉक मेंटेन किया, फिर सेल किया, सेल से डेटर्स और बीआर बन गया और डेटर और बीआर से पैसा आ गया। इस पूरे रोटेशन को, इस पूरे रोटेशन में जितना समय लगता है उसे बोलते हैं ऑपरेटिंग साइकिल। समोसे बनाने वाला जो है वो आधे घंटे में समोसा बना के रेडी कर देगा, उसको ऑपरेटिंग साइकिल छोटा है। पर क्या एक गाड़ी बनाने वाला आधे घंटे के अंदर गाड़ी को रेडी कर देगा? नहीं, उसको ऑपरेटिंग साइकिल बड़ा है। तो कहने का मतलब क्या है, लेंथ ऑफ ऑपरेटिंग साइकिल। अगर ऑपरेटिंग साइकिल छोटा है तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी कम है, ऑपरेटिंग साइकिल अगर बड़ा है तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी बड़ी है। तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कितनी होगी ये डिपेंड करेगा class length of operating cycle पे। छोटा सा काम है, ऑपरेटिंग साइकिल छोटा सा है, वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम। ऑपरेटिंग साइकिल बड़ा है तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी। बी है nature of business. Nature of business का मतलब क्या है? अगर आपका एक ट्रेडिंग बिजनेस है, आपको लग रहा है कि आप ट्रेडिंग बिजनेस कर रहे हो, तो आपको वर्किंग, देखो जो रिटेलर है, जो रिटेलर है और होलसेलर है, आप ये देख सकते हो कि जो रिटेलर और होलसेलर, तो ज्यादा स्टॉक अपने पास कौन रखता है? जो होलसेलर है वो अपने पास काफी सारा स्टॉक रखता है, बहुत सारे बंडल में स्टॉक रखता है अपने पास। रिटेलर थोड़ा सा स्टॉक रखता है, राइट। तो इस पे जो रिटेलर है उसको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम होगी, जो, जो होलसेलर है उसको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज्यादा होगी। अगला scale of operation. Scale of operation का मतलब क्या है? आप किस लेवल पे काम कर रहे हो। अगर आप एक बड़े लेवल पे काम कर रहे हो तो आपको वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्या होगी, ज्यादा होगी। छोटे लेवल पे काम कर रहे हो तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्या होगी, कम होगी। अगला है बिजनेस साइकिल फ्लक्चुएशन। अगर कंट्री के अंदर इन्फ्लेशन है, महंगाई है, तो भैया उस सिचुएशन में लोग डिमांड ज्यादा करेंगे, और अगर लोग डिमांड ज्यादा करेंगे तो आपको सप्लाई भी पूरी करनी पड़ेगी, और सप्लाई करने के लिए क्या चाहिए, वर्किंग कैपिटल। तो कहने का सेंस ये है कि अगर कंट्री के अंदर इन्फ्लेशन चल रहा है, बूम पीरियड है, तो उस सिचुएशन में आपको <clears throat> ज़्यादा माल बना के बेचना है, क्योंकि भाई ग्राहक ज़्यादा डिमांड कर रहा है, तो ज़्यादा माल बनाने के लिए ज़्यादा वर्किंग कैपिटल भी चाहिए। जबकि कंट्री में अगर डिफ्लेशन है, मंदी है, <clears throat> तो भैया वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट कम होगी, क्योंकि लोग डिमांड ही नहीं कर रहे, तो तुम्हें सामान बनाने की भी कोई भी जरूरत नहीं है। टेक्नोलॉजी, अगर आप प्रोडक्शन के लिए लेबर इंटेंसिव यूज करते हो तो आपको वर्किंग कैपिटल ज़्यादा चाहिए, कैपिटल इंटेंसिव यूज करते हो तो वर्किंग कैपिटल कम चाहिए। लेबर रिसोर्सेज को वेस्ट करता है, जबकि कैपिटल मशीन रिसोर्सेज को कम से कम वेस्ट करता है। तो अगर आपको लगता है कि हम मशीन से काम करा रहे हैं तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट थोड़ी कम होगी एज कंपेयर टू जो लोग मैन मेड प्रोडक्ट बना रहे हैं, यानी जो क्लास लेबरों से काम करा रहे हैं।
अगर आपको लग रहा है फ्यूचर में कोई ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, फ्यूचर में हम तरक्की कर सकते हैं, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, अगर आपको ऐसा लगता है तो भैया उस सिचुएशन में अगर आपको लग रहा है ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है, मैं तरक्की कर सकता हूं फ्यूचर में, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी मेरे पास है, तो फिर आपको क्या चाहिए क्लास, वर्किंग कैपिटल ज़्यादा चाहिए। आपको लग रहा है कोई ग्रोथ अपॉर्चुनिटी नहीं है तो वर्किंग कैपिटल भी आपको कम चाहिए। तो ये पॉइंट बिल्कुल सेम टू सेम ऐसा ही है जैसा फिक्स कैपिटल रिक्वायरमेंट था, सेम टू सेम वैसा ही है। तो अगर आप देखोगे फिक्स कैपिटल और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, इनसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Investment decision, financing decision, dividend decision, इनसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है इनके फैक्टर अफेक्टिंग पे। फिक्स्ड और वर्किंग का तो ऑलमोस्ट जो पॉइंट्स हैं वो सेम ही है, तो आपने ध्यान रखना है कि इनको अच्छे से लर्न करना, बाकी हद से हद फाइनेंशियल प्लानिंग की इंपॉर्टेंस पढ़ लेना। Finance is the blood of the business, तो जितना फाइनेंस स्ट्रांग होगा कंपनी का, कंपनी उतनी ही तरक्की करेगी। तो ब्लड है, ब्लड नहीं रहेगा अगर फाइनेंस नहीं है, कैपिटल नहीं है, तो बिजनेस तो वैसे भी तरक्की नहीं कर पाएगा। तो बस इतना ही क्लास इस चैप्टर में है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो अगर आप यहाँ तक अच्छे से पढ़ लोगे और इस पूरे तीन चार टॉपिक जो मैंने बताए इंपॉर्टेंट, अगर आप उसे लर्न कर लोगे अच्छे से तो आपका ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा। आई होप क्लास में हेल्प कर पाया हूँ आपकी इस चैप्टर को One Shot Revision क्लास कम से कम समय के अंदर अच्छे से कराने में। आप इस पूरे चैप्टर को क्लास एक बार बुक से भी पढ़ लेना, इसकी केस स्टडीज बना लेना। क्लास मैंने केस स्टडी सीरीज में भी इसका अपलोड कर दिया, केस स्टडी वहां से देख लेना ताकि आपका चैप्टर पूरा खत्म हो जाए। ठीक है, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना मेरी वीडियो को, कमेंट करके बताना कि आपको समझ आया कि नहीं। अकाउंट्स का, इको का, B.st का, सबका वन शॉट चल रहा है क्लास, और समय से पहले मैं इसे खत्म करूंगा ताकि क्लास लास्ट में और टाइम बचे practice paper, mock test, guess paper वगैरह बनाने के लिए। ओके, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, इस वीडियो को अपने क्लासमेट तक जरूर पहुंचाओ, अपने क्लास के ग्रुप के हर जगह क्लास इस वीडियो को शेयर करो, व्हाट्सएप हो चाहे इंस्टाग्राम हो। टेक केयर, बाय बाय। मैं ऐसे ही क्लास और अच्छे से अपडेट करता जाऊंगा आपको, और अच्छी अच्छी वीडियो बनाते जाऊंगा। बस क्लास अपना प्यार यूं ही बनाए रखना, अपने आप से मेहनत करते चलो, पढ़ते चलो और क्लास खुद में कुछ कुछ इंप्रूवमेंट डेली बेसिस पे लाते चलो। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।